नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को जानकारी है, इस वक्त हम लोग पीटी के विशेष कक्षा कार्यक्रम में जो है विभिन्न विषयों और टॉपिक्स पर चर्चा कर रहे हैं। इसी क्रम में आज हम संविधान के वित्त आयोग टॉपिक को कवर करने का प्रयास कर रहे हैं। बहुत ही लोकप्रिय टॉपिक है, अक्सर परीक्षा में यहाँ से सवाल पूछे जाते हैं और ये टॉपिक और इस पर किया गया यह डिस्कशन पूरी तरीके से UPSC और लोअर परीक्षा, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा और यूपीएसआई के लिए समान रूप से उपयोगी है। तो समय को न गंवाते हुए हम लोग तत्काल एक एक सवाल को यहाँ पर कवर करने का प्रयास करते हैं और इसी क्रम में पहला सवाल रहा इस तरीके से, सामान्य रूप से भारत में प्रति पाँच वर्ष के बाद नियुक्ति की जाती है। सामान्य रूप से भारत में प्रति पाँच वर्ष के बाद वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है राज्यों की स्थिति के निर्धारण करने के लिए, केंद्रीय सरकार की वित्तीय स्थिति के निर्धारण के लिए, केंद्रीय सरकार के वित्तीय संसाधन निर्धारण के लिए, केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व के राज्यों का अंश निर्धारित करने के लिए। तो निश्चित तौर पर यहाँ पर विकल्प संख्या चार यानी कि डी जो है इसका सही उत्तर होगा, जिसमें विभिन्न प्रकार के करों से प्राप्त हुए आय में केंद्र और राज्य के बीच में वितरण तथा केंद्रीय अनुदान के बारे में सिद्धांतों के निर्धारण के लिए वित्त आयोग का गठन किया जाता है। अगले सवाल पर हम लोग जो है बढ़ते हैं। यहाँ पर इसका डिटेल में भी जो है डिस्कशन किया गया है, आप चाहें तो इसको भी देख सकते हैं कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद जो है 280 में प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद, इसी टॉपिक को जो अगर डिटेल में हम देखें तो काफ़ी कुछ समझ में आ जाता है। पाँच वर्ष के बाद अनुच्छेद 280 के अंतर्गत आयोग का गठन किया जाता है। इसका मुख्य कार्य संघ और राज्यों के बीच शुद्ध कर आगमों के आवंटन के बारे में और राज्यों के बीच वितरण के तरीके संदर्भ में राष्ट्रपति को जो है सिफारिश प्रस्तुत करना होता है। और पहले वित्त आयोग का अगर गठन देखा जाए तो केसी नियोगी की अध्यक्षता में उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था। तो यहाँ पर कई सवाल एक ही विश्लेषण और व्याख्या में आप लोगों को मिलते हैं। पहले तो यह है कि अनुच्छेद 280 के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन किया जाता है, प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद गठन किया जाता है और इसका, इसकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष जो है वो केसी नियोगी थे। पहले वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। और इसका कार्य क्या है, यानी कि विभिन्न करों से प्राप्त होने वाले आय में संघ और राज्य के बीच में वितरण एवं राज्यों को प्रदान किए जाने वाले अनुदान के तरीकों के संदर्भ में राष्ट्रपति को अपनी सिफारिशें प्रस्तुत करता है। तो इस तरीके से आप लोगों ने देखा कि वित्त आयोग एक महत्वपूर्ण संस्था है, क्योंकि इसके माध्यम से विभिन्न अंगों को जो है या केंद्र और राज्य के बीच में जो है वित्त के वितरण के संदर्भ में सिफारिशें प्रस्तुत की जाती हैं। तो इस आधार पर इस संगठन का कार्य बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। अगले सवाल पर हम लोग बढ़ेंगे।
कि निम्नलिखित में से किस एक की सिफारिशों के आधार पर संघ एवं राज्यों के बीच में वित्तीय वितरण होता है? निम्नलिखित में से किस एक की सिफारिशों के आधार पर संघ और राज्यों में वित्तीय वितरण, तो ये वित्त आयोग है। आपको ये तो जानकारी है ही कि वर्तमान समय में हम लोग वित्त आयोग के टॉपिक को कवर कर रहे हैं, तो यहाँ से ज़्यादातर सवाल वित्त आयोग से ही पूछे जाएंगे, परंतु हमें इसके बारे में एक समझ विकसित करने की आवश्यकता है, क्योंकि हम परीक्षा में इस तरीके के टॉपिक पर जो है ना चर्चा करके विभिन्न प्रकार के विषयों के विभिन्न टॉपिकों से आने वाले सवालों पर चर्चा करते हैं, इसलिए हमें उसके बारे में एक बेहतर समझ का होना आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र तथा राज्यों के मध्य वित्त का विभाजन निम्नलिखित में से किसकी संस्तुतियों पर होता है? तो ये भी वित्त आयोग यानी कि विकल्प संख्या सी ही इसका भी उत्तर होगा। अगले सवाल पर हम लोग बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राधिकरण केंद्र की समेकित निधि या संचित निधि से राज्यों को राजस्व की सहायता हेतु अनुदान देने वाले सिद्धांतों की अनुशंसा करता है? तो वित्त आयोग है। यहाँ पर वित्त आयोग ही सभी प्रकार के सवालों में उत्तर के रूप में आप लोगों को दिखाई पड़ रहा है, लेकिन यहाँ पर इस टॉपिक और इससे पूछे जाने वाले इतने सवालों को इसलिए सम्मिलित किया गया है ताकि इस टॉपिक से जो भी सवाल पूछे जा सकते हैं उनके डायमेंशंस जो हो सकते हैं उसके बारे में आप लोगों को एक बेहतर जानकारी जो है हो सके। तो इसलिए हम जो है इन सभी जो है टॉपिक्स को यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तो इसी क्रम में जो है अगला सवाल हम लोग देखेंगे कि केंद्र एवं राज्यों के बीच शुद्ध आय के वितरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी संस्था मूल रूप से निरूपित करेगी? तो बेसिकली वित्त आयोग ही है, ये तो हम लोगों ने देख ही लिया है। अगले सवाल पर हम लोग चलेंगे। अगला सवाल है कि भारत में शेयर बाजार तथा फ्यूचर बाजार में हुई लेन देन पर कर संघ द्वारा लगाए जाते हैं, पर कर जो है वो संघ द्वारा लगाए जाते हैं, सही है। राज्यों द्वारा एकत्रित किए जाते हैं, ये भी सही है। तो यहाँ पर विकल्प संख्या सी यानी कि एक और दो दोनों सही होगा, यही इसका एग्जैक्ट आंसर भी होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, वित्त आयोग का के कार्य हैं, मतलब कौन कौन से कार्य हैं उन्हीं को देखना है। भारत की संचित निधि से धन निकालने के लिए अनुमति देना, नहीं ये तो इसका काम नहीं है। प्राप्त करों को राज्य के भागों में बांटना ये है। सहायता अनुदान के लिए राज्यों के आवेदनों पर विचार करना सही है। संघ सरकार तथा राज्य सरकारें बजट के प्रावधानों के अनुसार करों की उगाही कर रही हैं या नहीं, इसकी देखभाल कर रहा है, तो ये भी सामान्यतः इसका कार्य नहीं है, यानी कि दो और तीन विकल्प संख्या बी इसका सही उत्तर होगा। हमें ऐसे सवालों को हल करते समय जिस संगठन के बारे में हम लोग अध्ययन कर रहे हैं और उससे संबंधित सवालों को हल करने का प्रयास कर रहे हैं, उनके कार्य की सीमाओं से भी परिचित होना आवश्यक है, तभी हम इससे संबंधित सवालों को हल कर पाएंगे। अगला सवाल हम लोग इसी क्रम में देखते हैं कि वित्त आयोग का मुख्य कार्य है केंद्रीय करों में राज्यों के भाग तथा केंद्रों द्वारा राज्यों के दी जाने वाली सहायता के सिद्धांत का निर्धारण। ये तो सही है। राज्यों पर वित्तीय नियंत्रण नहीं, केंद्र पर वित्तीय नियंत्रण ये भी नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। विकल्प संख्या ए यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। इसी क्रम में हम लोग अगले सवाल को कवर करते हैं कि वित्त आयोग राष्ट्रपति को संस्तुति भेजने में मुख्य रूप से संबंधित है। वित्त आयोग राज्यों को संस्तुति भेजने में मुख्य रूप से संबंधित है राज्यों को दिए जाने वाले अनुदान के सिद्धांतों से, ये तो सही है, और करों के वितरण और आवंटन से, दोनों ही वाक्य सही है, यानी कि सी में लिखा ना तो ए ना तो बी, ये तो वाक्य गलत हो जाएगा, और डी में लिखा है ए और बी दोनों, यानी कि विकल्प डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत के वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है। कर अवसंरचना विकास हेतु भारतीय पूंजी अंतर्प्रवाह प्रोत्साहित करता है। दूसरा है, वह सार्वजनिक क्षेत्र के प्रतिष्ठानों में समुचित वित्त वितरण को सुगम बनाता है। वह वित्तीय प्रशासन में पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। आईएएस प्री 2011 में यह सवाल पूछा गया और निश्चित तौर पर यदि आईएएस में सवाल पूछा जाता है तो मुख्य टॉपिक या उससे अपवाद या बहुत ही गहराई से सवाल पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर यह ध्यान में रखना होगा कि उपयुक्त तीनों में से कोई भी काम जो है वित्त आयोग का नहीं है, यानी कि विकल्प संख्या डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगले सवाल पर हम लोग इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के वित्त आयोग का कार्य नहीं है। आयकर का विभाजन सही, उत्पादन शुल्क का विभाजन, सहायता अनुदान, व्यापार कर इसका डेफिनेटली काम नहीं है। तो विकल्प संख्या डी जो नहीं है वही इसका सही आंसर होगा, यानी कि विकल्प संख्या डी इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर हम इसी क्रम में बढ़ते हैं कि भारत में संघीय वित्त आयोग संबंध रखता है। भारत में संघीय वित्त आयोग संबंध रखता है राज्यों के वित्त से, राज्यों केंद्रों के बीच से, केंद्र एवं स्वशासित सरकारों के बीच वित्त से, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये केंद्र और राज्यों के वित्त से संबंधित होता है, इसलिए इसका राइट आंसर यहाँ पर जो है बी होगा। अगले सवाल पर इसी क्रम में हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए और नीचे दिए कूट से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। राज्य एक संवैधानिक राज्य वित्त आयोग एक जो है संवैधानिक निकाय है। संघीय, अगला वाक्य है कि संघीय वित्त आयोग पंचायतों को वित्तीय सहायता देने के लिए संस्तुति नहीं करता, निश्चित तौर पर यह करता है, अर्थात ये वाक्य यहाँ पर गलत होगा। अब रही बात पहले वाक्य में राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक निकाय है, तो राज्य वित्त आयोग का जो गठन है वो पंचायतों के संदर्भ में है 243, यानी कि 243 आई के अंतर्गत जब हम हम लोग पंचायतों के बारे में विवरण दे रहे थे तो उसमें हमने देखा था कि वित्त आयोग जो है वो आय से संबंधित है और आय को अंग्रेजी में इनकम कहते हैं, इसीलिए इसको अगर ट्रिक के रूप में हम लोग देखें तो 243 और क्लाज या जो है खंड आई के अंतर्गत जो है वित्त आयोग का प्रावधान किया गया। तो थोड़ा सा इस तरीके से अगर हम कुछ वाक्यों को और कुछ प्रश्नों को ट्रिक में देखने का प्रयास करें तो निश्चित तौर पर हम लोग एक सही निष्कर्ष की तरफ बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर वाक्य संख्या ए जो है सही है और बी इसका गलत उत्तर है। यद्यपि इस सवाल में केवल ए बी ही विकल्प में दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर सी विकल्प जो है जब आप जाएंगे तो वहाँ पर ए जो है विकल्प आपका ए विकल्प जो है वो सही होगा और बी विकल्प जो है वो गलत होगा, जो कि इसका राइट आंसर जो है सी विकल्प होगा, यानी कि विकल्प संख्या ए सही है और बी जो है वाक्य वो गलत है। तो इस रूप में उत्तर इसका सी विकल्प होगा। इसी क्रम में हम लोग अगले सवाल पर बढ़ने का प्रयास करते हैं कि संघ एवं राज्यों के बीच करों के विभाजन संबंधी प्रावधानों को वित्तीय आपात के समय निलंबित किया जा सकता है। राष्ट्रीय आपात, डेफिनेटली राष्ट्रीय आपात के समय जो इस तरीके की बातें कही जाती हैं और जो वित्तीय आपात का प्रभाव होता है वो उसमें केंद्र और राज्य के विभिन्न कर्मचारियों के आय इत्यादि को नियंत्रित करने के बारे में प्रावधान है। जबकि संबंधों की जहाँ तक बात है तो वो राष्ट्रीय आपातकाल के जो है समय ऐसा किया जा सकता है। और अगर हम इसको डिटेल में देखने का प्रयास करें, संघ और राज्य के बीच विभाजन संबंधी दो सौ अड़सठ से लेकर के दो सौ उन्यासी तक के प्रावधानों को संविधान के राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में अनुच्छेद तीन सौ चौवन के तहत राष्ट्रपति के आदेश के द्वारा निलंबित या उस आदेश में विनिर्दिष्ट उपांतरणों के अधीन प्रभावी किया जा सकता है। तो विकल्प बी जो है यहाँ पे राइट आंसर होगा। इसी क्रम में हम लोग अगले सवाल पर बढ़ते हैं कि राज्य वित्त आयोग के जो है संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह एक अनौपचारिक संस्था है, गलत। यह एक संवैधानिक संस्था सही। यह एक प्रशासनिक संस्था है, ये भी गलत है, उपरोक्त में से कोई नहीं भी जो है गलत है, यानी कि संवैधानिक संस्था। आर्टिकल यहाँ पर जो 280 के अंतर्गत जो इसका गठन किया जाता है वही ये चीज़ बताता है कि यह इसका राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर यह ध्यान में रखना होगा कि तीन प्रकार की मूल रूप से संस्थाओं की बात कही गई है। एक संवैधानिक संस्था, यानी कि ऐसी संस्थाएं जिनके गठन, शक्ति और कार्य के बारे में संविधान के किसी अनुच्छेद में स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया होता, वो संवैधानिक संस्थाएं कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती हैं। दूसरा, ऐसी संस्थाएं जिनका गठन संसद द्वारा किसी अधिनियम के अंतर्गत किया जाता है, वह जो है सांविधिक संस्थाएं कहलाती हैं। और इसके अंतर्गत अगर देखा जाए तो आपका सेंट्रल विजिलेंस कमीशन एक बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण है, जिसकी स्थापना तो उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में की गई थी, लेकिन 2003 ईस्वी में इसको सांविधिक दर्जा प्रदान किया गया है। इसी तरीके से तीसरी संस्था है एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल फैक्टर या जो है संविधानेतर संस्था। अब इसके अंतर्गत वर्तमान समय में राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को स्थापित और 1 जनवरी 2015 को स्थापित आपका नीति आयोग ये संविधानेतर संस्था है, यानी कि इसका ना तो संविधान के किसी अनुच्छेद में वर्णन है और ना ही ये संसद के द्वारा किसी अधिनियम के द्वारा बनाया गया है। ये जो है सरकार या कार्यपालिका के द्वारा लाए गए एक संकल्प के द्वारा बनाया गया है, इसीलिए इसे जो है संविधानेतर संस्था कहा जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि इसी क्वेश्चन में हम लोग ना केवल राज्य vitt ayog को जो है देखते हैं, बल्कि इसी के साथ साथ हम लोग जो है संविधानेतर, सांविधिक और अन्य प्रकार के जो है संस्थाओं को भी देख लेते हैं। यहाँ पर हम 280 के अंतर्गत जो भी चर्चा किए वो vitt ayog के बारे में हम लोगों ने देखा कि ये vitt ayog से संबंधित विश्लेषण है। और यहाँ पर जो प्रश्न जो दिया गया है वो बेसिकली राज्य vitt ayog के बारे में है, जो कि 243 आई के अंतर्गत जो है वर्णित है, जो कि हमने अभी देखा। सामान्यतः राज्य vitt ayog के बारे में समझा जाता है कि vitt ayog तो जो केंद्र में काम कर रहा है आर्टिकल 280 के अंतर्गत, वो जो है आपका संवैधानिक संस्था है, लेकिन राज्य vitt ayog नहीं है। लेकिन यहाँ पर यह ध्यान में रखता है कि पंचायतों को के अंतर्गत जो है पंचायतों के वित्तीय स्थिति के आकलन के संदर्भ में भाग में अगर देखा जाए तो भाग 9 में और अनुसूची 11 के अंतर्गत जो है 243 आई के अंतर्गत राज्य vitt ayog का एक संवैधानिक रूप से गठन किया गया है। तो इसी रूप में जो है हम लोग vitt ayog से संबंधित अंतिम सवाल को कवर करने का प्रयास करते हैं कि vitt ayog का एक चेयरमैन होता है और अन्य चार सदस्य होते हैं। इस तरीके से पांच लोगों से मिलकर के बना हुआ एक संवैधानिक संस्था जिसकी, जिसका गठन जो है आर्टिकल 280 के अंतर्गत जो प्रति पाँच वर्ष के बाद किया जाता है और ये अपने रिकमेंडेशन जो है राष्ट्रपति को जो है सौंपते हैं। तो ये आज के इस विश्लेषण में हम लोगों ने vitt ayog के संदर्भ में उठने वाले विभिन्न प्रकार के जो सवालों को, उनके कठिनाई के स्तर को, उनके आयाम को समझने का प्रयास किया। ये टॉपिक आपके पीईटी के परीक्षा के साथ साथ संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग, समीक्षा अधिकारी, यूपीएसआई इत्यादि परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी है। तो आप इसके सभी टॉपिक्स को बेहतर ढंग से समझें, पढ़ें और मन में जो है रखने का प्रयास करें ताकि एग्जाम में आप इससे संबंधित सवालों को हल कर सकें। और एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग चैनल पर नए हों तो अन्य सभी वीडियो को टाइम से प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली आप कर लीजिए, क्योंकि कई स्टूडेंट के द्वारा मेल पर ये जानकारी दी गई कि ये लेक्चर भी उपलब्ध करवा दिया जाए, जबकि वो लेक्चर पूर्व में ही अपलोड किया जा चुका है। तो इस तरीके से किसी भी प्रकार के लेक्चर को और अन्य महत्वपूर्ण जानकारी से अपने आप को जो है मिस होने से बचाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को टैप कर दीजिए और जिससे आपको समय पर जो वीडियो मिलता रहे। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगले लेक्चर में पुनः एक नए टॉपिक के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।